आज मैं ganesh chaturthi के लिए बूंदिया बना रही हूँ तो यही रेसिपी मैं आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ। तो इसके लिए मैं यहाँ पे बेसन ले रही हूँ। बेसन के साथ यहाँ पे मैं पानी ऐड कर रही हूँ। पानी को थोड़ा थोड़ा डालेंगे और अच्छी तरह मिक्स करते जाएँगे। एक बार में पानी नहीं डालेंगे थोड़ा थोड़ा डालेंगे और एक बैटर के जैसा बनाएँगे। मैं आपको बता दूँगी कि कितना गाढ़ा होना चाहिए बैटर, पर इसे अच्छी तरह मिक्स करना होता है तो अराउंड दो तीन मिनट सफिशिएंट होता है। तो ये जो रेसिपी है आप आराम से पंद्रह मिनट के अंदर बहुत सारा बना सकते हैं। बूंदिया, चाशनी वाली बूंदिया, जो हर पूजा में आप इसे बना सकते हैं, मतलब नॉट ओनली ganesh chaturthi के लिए, आप कोई भी पूजा में ये प्रसाद बना सकते हैं। तो यहाँ पे थोड़ा थोड़ा बेसन में डालकर अच्छे, सॉरी, पानी डाल के अच्छी तरह मिक्स कर ली हूँ। तो ये देखिए इतना मोटा होना चाहिए, जैसे कि आपको वीडियो में दिख रहा होगा। बहुत अच्छे से मिक्स करना होता है कि एक भी गांठ ना रहे। आप चाहे तो इसे चाल कर भी, चलनी से चाल कर भी बेसन को कर सकते हैं। यहाँ पे मैं हल्दी पाउडर डाल रही हूँ, कलर नहीं डाल रही हूँ। हल्दी पाउडर से क्या एक्चुअल जो ना बूंदिया का जो कलर होता है वो आ जाता है, तो इसलिए मैं यहाँ पे हल्दी पाउडर डाल रही हूँ और ये परफेक्ट कलर आ गया है। अब यहाँ मैं चाशनी का प्रिपरेशन कर रही हूँ। तो यहाँ पे मैं चीनी डाल रही हूँ। चीनी के साथ यहाँ पे मैं पानी भी डाल दे रही हूँ और इसमें कुटा हुआ इलायची डाल दे रहे हैं। आप चाहे तो यहाँ पे केसर केसर भी डाल सकते हैं। मैं यहाँ पे सिर्फ इलायची डाल रही हूँ और इसे गर्म करेंगे। जब तक कि चीनी पिघल ना जाए तब तक इसे गर्म करेंगे। ये जो चाशनी है ना, इसे बस चीनी को पिघल पिघलने के बाद एक से दो मिनट तक कुक करना होता है। इसे चाशनी मतलब एक तार वाली चाशनी नहीं बनानी, ये बहुत इजी वाली चाशनी है। बस चीनी पिघल जाए, पिघलने के बाद सिर्फ दो मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे इसे कुक कर लेंगे, जिससे कि चीनी अच्छे से पक जाए। तो चीनी पिघल गई है और अब ये देखिए यहाँ पे दो मिनट के लिए मैं इसे कुक कर ले रही हूँ मीडियम फ्लेम पर और उसके बाद फिर मैं गैस को ऑफ कर दूँगी। दो मिनट के बाद चाशनी कुछ ऐसा हो जाता है, कलर थोड़ा चेंज हो जाता है और इसे मैं अब साइड कर देती हूँ। यहाँ पे तेल भी गर्म हो गया है, तो बस इस गरम तेल से मैं एक चम्मच तेल लेकर जो बेस, बेसन का जो बैटर है उसमें मैं ऐड कर दे रही हूँ। साथ ही यहाँ पे मैं baking सोडा एक चुटकी सोडा डाल रही हूँ, ये चाहे आप स्किप कर सकते हैं। और अच्छी तरह एक बार मिक्स कर लेते हैं। तो बैटर जो है आप देखिए कैसा बैटर रेडी हो गया है। ऐसा होना चाहिए जिससे कि आराम से ड्रॉप ड्रॉप गिर सके।
तेल तो गरम है, अब इसके ऊपर मैं छलनी डाल रही हूँ, झंझरा। और एक बार तेल चेक कर ली, गरम हो गया अच्छे से। और झंझरा के ऊपर मैं जो बैटर है वो डाल रही हूँ। तो ये देखिए जो बैटर है वो खुद से अपने आप गिर रहा है। बस मैं थोड़ा सा हाथ से उसे कर दे रही हूँ चम्मच से। इससे क्या गोल गोल आएगा। आप चाहे तो कढ़ाई में भी उसे पटक पटक कर झाड़ सकते हैं, मतलब बेसन का जो बूंदी आ रहा है वो निकाल सकते हैं। तो यहाँ पर ये हो गया और मैं दो मिनट तीन मिनट करीब मीडियम फ्लेम पे इसे कुक कर लूँगी, जिसके जिससे कि ये थोड़ा क्रिस्प हो जाता है। अगर आप चाहे बूंदिया नहीं भी बनाना चाहें तो भी ये ये जो है बूंदी इसे आप स्टोर कर सकते हैं डब्बा में। और कभी भी कढ़ी बनाना है तो ये वाली बेसन के साथ वाली कढ़ी आप इस यूज़ कर सकते हैं। और चाहे तो नॉर्मल इसमें चाट मसाला और ब्लैक पेपर डालकर भी इसे मिक्सचर के जैसा खा सकते हैं। तो यहाँ पर दो मिनट तीन मिनट के बाद कलर थोड़ा चेंज हो गया और इसे मैं निकाल लेती हूँ। तो ऐसे ही मैं सारे बूंदी रेडी कर लेती हूँ। चाशनी तो मैं ऑलरेडी पहले से रेडी करके रखी थी। तो यहाँ बूंदी भी गर्म है और हल्का चाशनी भी गर्म है। बस बूंदी को मैं इसी टाइम पे उसमें मिक्स कर दे रही हूँ और आराम से इसे अच्छी तरह मिक्स कर देती हूँ। तो इसे मिक्स करने के बाद करीब एक से डेढ़ घंटा छोड़ दीजिए, जिससे कि चाशनी जो है पूरा बूंदी के अंदर डूब जाए, मतलब सोक हो जाए, तब जाके ये सॉफ्ट होगा। तो अभी क्या ये थोड़ा क्रिस्पी होगा, इसे आराम से दो घंटा छोड़ दीजिए। दो घंटे के बाद ये बहुत मुलायम हो जाता है और अब मेरी भोग की थाली तो रेडी हो गई। आप ज़रूर मुझे कमेंट कीजिए आपको ये रेसिपी कैसी लगी और आप इसे कौन से त्यौहार पे बनाना पसंद करते हैं। होप मेरी ये रेसिपी भी आपको पसंद आई होगी। पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कीजिए। मैं ऊपर से सिर्फ गार्निश कर रही हूँ ड्राई फ्रूट से, ये भी ऑप्शनल है, और रोज़ पेटल से मैं कर रही हूँ ताकि फेस्टिव वाली वाइब्स आ जाए। Thanks for watching.